दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पर। अगर आप भी एक नौकरी का इंतजार कर रहे हैं और ऐसे में एक शिक्षक भर्ती के अंदर बैठकर अपने लिए एक सीट लेना चाहते हैं तो ये वीडियो आप सभी के लिए है। वीडियो को पूरा देखकर जानकारी पूरी लें, जिससे कि आपको किसी प्रकार की कोई कंफ्यूजन देखने के लिए ना मिले। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। इस वीडियो में अगर बात की जाए एक और नई शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के बारे में, जिसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इसकी शैक्षिक योग्यता, आवेदन, TET और सी TET, इसके अलावा अगर बात की जाए वेतन के बारे में तो वेतन को देखकर आप इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जो वैकेंसी है परमानेंट है, संविदा पर बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि संविदा पर अधिकतम पंद्रह हज़ार का वेतन मिलता है, इससे ज़्यादा नहीं। लेकिन अगर बात की जाए यहाँ पे इसकी परीक्षा के बारे में, तो इसकी जो परीक्षा आपको देखने के लिए मिलेगी वो नवंबर के अंदर आपको करवाई जाएगी। बाकी पूरी जानकारी आप सभी को नोटिफिकेशन से देते हैं, लेकिन उससे पहले जितने भी अभ्यर्थी इस वीडियो को देख रहे हैं लाइक कर दिया करें आप लोग, साथ ही शेयर भी कर दिया करें और ज़्यादा जानकारी के हमारे दूसरे चैनल परीक्षा सिटी को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि वहाँ से आपको बहुत सारी जानकारियाँ दी जाती हैं। लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, अभी सब्सक्राइब करें। शुरुआत करते हैं दोस्तों। सबसे पहले अगर बात की जाए भर्ती के नोटिफिकेशन से, एक बात आपको हमेशा याद रखनी है कि किसी भी भर्ती के अंदर अगर आप एक सीट लेना चाहते हैं तो पहले आपको पूरी जानकारी लेनी चाहिए और उसके लिए तन मन धन से अगर आप मेहनत करते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपको सफलता मिलती है। क्योंकि बहुत सारे आप में से अभ्यर्थी होंगे दूसरी भर्तियों का इंतजार कर रहे होंगे, लेकिन जब जो भर्ती आप सभी के सामने आ रही है, अगर आप उसमें थोड़ी मेहनत करते हैं तो आपकी आने वाली भर्ती के लिए आपकी मजबूती बनेगी, पहला। दूसरा, अगर इस भर्ती के अंदर नंबर आ जाता है तो हो सकता है कि आप सभी के लिए और भी जो आसान है वो हो जाए। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ नोटिफिकेशन। तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अंदर सबसे पहले अगर बात कर लीजिए आप सभी के आवेदन के बारे में, तो आपकी जो रजिस्ट्रेशन ओपन कर दिए जाएंगे दो जुलाई दो हज़ार बाईस से, मतलब कि कल से आप सभी इसके लिए आवेदन भी कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन जो क्लोज किए जाएंगे वो बाईस जुलाई दो हज़ार बाईस को कर दिए जाएंगे। फीस डिपॉजिट करने का आपको जो समय मिलेगा वो दो जुलाई दो हज़ार बाईस का होगा। अगर बात की जाए फी क्लोज के बारे में, वो भी आप सभी की बाईस तारीख की होगी। डेट ऑफ सीबीटी के बारे में उनका कहना है कि इसको लेकर बाद में बता दिया जाएगा, लेकिन इसकी जानकारी भी मैं आप सभी को आगे दूंगा। तो फिलहाल ये बात हो जाती है इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। लेकिन यहीं पे एक मुद्दा जुड़ा जाता है फीस से संबंधित, उसको भी आप सभी को जानना चाहिए। अगर आप इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आपको प्रिंसिपल की पोस्ट के लिए दो हज़ार रुपये देने पड़ेंगे, पीजीटी की पोस्ट के लिए आपको अठारह सौ रुपये देने पड़ेंगे और टीजीटी की पोस्ट के लिए आपको पंद्रह सौ रुपये देने होंगे। सवाल आप सभी के मन में आए उससे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि वैकेंसी कहां से देखने के लिए मिलती है। ये वैकेंसी आप सभी को नवोदय विद्यालय समिति के माध्यम से देखने के लिए मिलती है और ये जो विद्यालय आप सभी को देख, देखने के लिए मिलते हैं वो अंडर मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के आप डिपार्टमेंट में देखने के लिए मिलते हैं। तो इस बात को लेकर ज़्यादा परेशान भी होने की आवश्यकता नहीं है। अब सवाल देखने के लिए मिलता है कि नवोदय समिति के माध्यम से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसके अंदर क्या क्या टर्म एंड कंडीशन है और कौन कौन इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। एक बात आप सभी को पता चल गई होगी कि TGT, PGT और प्रिंसिपल वाले अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन करेंगे, क्योंकि तीन पदों के लिए यहाँ से वैकेंसी निकाली गई है। प्रिंसिपल की अगर बात की जाए ग्रुप ए के बारे में, तो वो यहाँ पे सात सीट आपको अनरिजर्व की देखने के लिए मिलती है, एक ओबीसी की सीट और यहाँ पे अगर एससी की बात की जाए तो एक एसटी की जीरो, टोटल बारह सीट आप सभी को यहाँ से देखने के लिए मिलेंगी, जिसमें ईडब्ल्यूएस की एक है, ओबीसी की तीन है।
सवाल देखने के लिए मिलता है कि पीजीटी के अंदर कितनी सीटें देखने के लिए मिलती हैं। तो पीजीटी में बायोलॉजी वाले अभ्यर्थियों के लिए अठारह सीटें, केमिस्ट्री की चौबीस, कॉमर्स की चौदह, माफ़ कीजिए ये जो आपको सीटें लिखी वो अनरिजर्व की हैं, टोटल सीट यहाँ पे लिखी हुई है। तो बायोलॉजी के अंदर 42, केमिस्ट्री के अंदर 55, कॉमर्स के अंदर 29, इकोनॉमिक्स के अंदर 83, इंग्लिश के अंदर 37, जियोग्राफी 41, हिंदी 20, हिस्ट्री 23, मैथ्स के अंदर 26 और फिजिक्स के अंदर अगर बात की जाए तो 19 सीट आपको देखने के लिए मिलती हैं। कंप्यूटर साइंस की जब बात आती है तो यहाँ पे भी आपको 22 सीटें देखने के लिए मिलती हैं। टोटल जो सीट बनती हैं वो तीन सौ सत्तानवे हो जाती हैं, जो कि पीजीटी की हैं। अलग अलग कैटेगरी में लिखी हुई हैं, अगर आप चाहें तो इनको पढ़ भी सकते हैं। सवाल देखने के लिए मिलता है कि टीजीटी के अंदर टोटल कितनी सीटें हैं। तो टीजीटी की अगर बात की जाए इंग्लिश के अंदर 144, हिंदी के अंदर 147, मैथ्स के अंदर 167, इसके अलावा साइंस की अगर बात की जाए 101, साथ ही सोशल स्टडीज़ की बात की जाए तो 124 सीट, यहाँ पर लगभग छः सौ तिरासी सीटें टीजीटी के बारे में आपको देखने के लिए मिल जाती हैं। इसके अलावा कुछ और यहाँ पे सीटें आप सभी के सामने लिखी हुई जिनको अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं, जो कि असमी और बोडो के बारे में बताई जाती हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए यहाँ पे आप सभी के सामने फॉर पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के बारे में, यहाँ पे आप सभी के पोस्ट कोड लिखे हुए हैं, क्योंकि आगे जब आप शैक्षिक योग्यता को पढ़ेंगे तो इसी के आधार पे आपको जानकारी दी जाएगी। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट मतलब कि पीजीटी के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आपको जो पे स्केल होगा वो सैंतालीस हज़ार छः सौ से लेकर एक लाख इक्यावन हज़ार के समथिंग आपको देखने के लिए मिलेगा। अगर बात की जाए आप सभी के सामने जो एज लिमिट है वो चालीस साल आप सभी को देखने के लिए मिलेगी। असेंशियल क्वालिफिकेशन की जब बात आती है तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं two year integrated post graduate course from regional college of education with at least fifty percent marks के साथ में अगर आपने कर रखा है दो साल का जो पीजीटी मतलब पोस्ट ग्रेजुएट अगर आप हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। लेकिन नोट करने वाली बात यह है कि BEd degree is not required for the candidate who have undergone four years integrated degree course for regional. मतलब ये है कि आप सभी के पास में पहला तो आपका पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए पहला, दूसरा आप सभी के साथ में बीएड भी होना चाहिए जो कि लिखा हुआ है, ठीक है। अगर आपके पास नहीं है तो यहाँ लिखा है कि BEd degree is not required for the candidate who have undergone four years integrated degree course. अगर आपने चार साल का इंटीग्रेटेड कोर्स कर रखा है तो आपको जो है बीएड डिग्री की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे आप सभी के सामने एनसीटीई की तरफ से बीएड के साथ आपने अगर पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा है तो आप पीजीटी के लिए आवेदन कर सकते हैं। अब जैसे कि यहाँ पे लिखा है कि पीजीटी इंग्लिश में आवेदन करना चाहते हैं तो आपका पोस्ट ग्रेजुएशन इंग्लिश के अंदर होना चाहिए, ठीक है, साथ में बीएड होना चाहिए। पीजीटी हिंदी के लिए भी अगर बात की जाए तो यहाँ पे भी आप सभी को पीजीटी हिंदी के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन आपका हिंदी में होना चाहिए और साथ में आप सभी के जो बीएड है वो होगा, तभी आप इसके लिए आवेदन करेंगे। पीजीटी फिजिक्स के में अगर आप आवेदन करना चाहते हो तो यहाँ पे आप सभी के सामने सभी जो फिजिक्स से संबंधित सब्जेक्ट हैं वो लिखे हुए हैं। ऐसी केमिस्ट्री आप सभी के पास होगा, ऐसी अगर बात की जाए मैथ्स के बारे में जानकारी लिखी है, पीजीटी इकोनॉमिक्स के बारे में बताया जाता है, पीजीटी अगर बात की जियोग्राफी, इसके अलावा कॉमर्स के बारे में आपके पास कौन कौन से सब्जेक्ट हैं, इन बातों का ध्यान रखें और जो भी सब्जेक्ट के लिए आप आवेदन करेंगे उसके साथ में आपने यहाँ से पास किया हो, साथ में बीएड आप सभी के पास होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि नीचे लिखा हुआ है कि बीएड डिग्री आप सभी के लिए अनिवार्य है।
प्रोफिशिएंसी की अगर बात की जाए teaching in Hindi English medium दोनों में आप सभी को टीचिंग आनी चाहिए, क्योंकि नवोदय विद्यालयों के अंदर आवश्यकताएं पड़ती हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए, नीचे लिखा है कि experience as a TGT recognise institute of concern subject. जब भी आप आवेदन करें तो आप सभी के पास थोड़ा सा एक्सपीरियंस भी होना चाहिए पीजीटी के लिए। इसके अलावा experience of working in residential school के अंदर, नॉलेज ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन के बारे में थोड़ी जानकारी आपको होनी चाहिए। उसी के संबंध में पीजीटी कंप्यूटर साइंस के बारे में लिखा हुआ है, ठीक है, ये सारी बातें हो जाती हैं। अब बात आती है आप सभी के सामने टेंथ ग्रेजुएट टीचर, जिसको टीजीटी कहा जाता है। अगर आप टीजीटी के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो वो भी आप सभी यहाँ से देख सकते हैं। सभी की जो पोस्ट हैं वो लिखी हुई हैं, पोस्ट कोड भी लिखे हुए हैं। यहाँ पे आप सभी के सामने चवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक का आप सभी का जो वेतन है वो देखने के लिए मिलेगा। पैंतीस ईयर आप सभी की जो आयु है वो यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है। अब बात आती है असेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में, तो अगर आप म्यूजिक के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो five year study in music institute में अगर आपने कर रखा है तो आप इसके लिए आवेदन करेंगे। और अगर आपके पास कोई और डिग्री डिप्लोमा है तो आप इन सभी को पढ़ लें, क्योंकि बहुत सारे यहाँ पे लिखे हैं, मैं पढ़ूंगा तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। अब बात आती है आर्ट के बारे में। आर्ट की जब बात आती है तो four year recognise diploma in any discipline of fine arts, या फिर अगर बात करें ड्राइंग, पेंटिंग या कुछ में अगर आपने कर रखा है तो आप इसके लिए आवेदन कर लेंगे। जो कि यहाँ पे इसके अलावा कुछ और सब्जेक्ट भी लिखे हुए हैं। लेकिन एक बड़ी बात यह है कि आपके पास बीएड होना चाहिए। अगर आप बीएड होंगे तो आपको बेनिफिट मिलेगा। अब बात आती है पीईटी के बारे में। पीईटी का मतलब होता है फिजिकल एजुकेशन, ठीक है। तो फिजिकल एजुकेशन फॉर्म अगर बात की जाती है, आपने डीपीएड कर रखा है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। साथ में बीएड आप सभी से मांगा जाता है। इसके अलावा अगर बात की जाए कुछ और जानकारियों के बारे में कि एज रिलैक्सेशन किस किस को मिलेगा, तो यहाँ पे जो ओबीसी, एससी, एसटी या फिर जो अभ्यर्थी होंगे उन सभी को इतने इतना जो एज रिलैक्सेशन है वो देखने के लिए मिल जाएगा। टीजीटी के बारे में दो बातें आप सभी को और बता दी जाएं कि आप सभी के पास में जो टीजीटी अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आपके पास में बीएड होना चाहिए, तभी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। बीएड के अलावा आपको आवेदन करने का मौका यहाँ पर नहीं मिलेगा। एक बात यहाँ पे और लिखी हुई, जैसे कि आप टीजीटी हिंदी के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो हिंदी एज ए सब्जेक्ट आप सभी का होना चाहिए सभी तीन सालों के अंदर। अगर आप इंग्लिश के लिए आवेदन करेंगे तो तीनों साल में आपका अंग्रेजी होना चाहिए। ऐसे ही मैथ्स के लिए आप आवेदन करेंगे या फिर किसी और सब्जेक्ट के लिए करेंगे तो ये आप सभी के पास में होना चाहिए। जब बात आती है आप सभी की केमिस्ट्री के बारे में तो यहाँ पे कंप्यूटर साइंस या फिर स्टैटिस्टिक्स आप सभी के लिए आ जाता है। इन केस आप सभी के सामने कुछ और बातें भी लिखी जिनको डिटेल में पढ़ लीजिएगा आवेदन करने से पहले। अगर बात की जाए फॉर टीजीटी साइंस के लिए तो बॉटनी, जूलॉजी एंड केमिस्ट्री आप सभी के पास में होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा अगर बात की इन केस ऑफ कोई यूनिवर्सिटी का मामला है वो आप सभी पढ़ लेना अपने ध्यान से, ठीक है ना। अगर बात की जाए टीजीटी सोशल साइंस के बारे में तो आप इसके लिए भी आवेदन कर सकते हैं। History, geography, economics, political science और geography with history, economics, political science, कुछ अलग अलग आप सभी के सामने जो कॉम्बिनेशन है बता दिए गए हैं। अगर आप टीजीटी थर्ड लैंग्वेज के लिए यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, सेम आप सभी यहाँ से देख सकते हैं। एंड अगर बात की जाए आप सभी के सामने यहाँ पे तो आपको सी TET भी होना चाहिए। देखो पीजीटी के अंदर कोई TET नहीं मांगा गया था, लेकिन यहाँ पे आपका सी TET लगेगा, C TET not state TET. तो सी TET वाले अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन कर सकेंगे। आपके पास बीएड होना चाहिए, बीएड के साथ में थोड़ी बहुत जानकारी आपको हिंदी अंग्रेजी दोनों में होनी चाहिए। यहाँ पे अगर बात की जाए आप सभी के पास में रेजिडेंसी स्कूल का जो एक्सपीरियंस है वो भी लगेगा, कंप्यूटर नॉलेज आप सभी के पास होनी चाहिए। अगर आपने four year integrated BEd course कर रखा है तो आपसे कुछ भी नहीं मांगा जाएगा। फिलहाल ये बात हो जाती है बीएड के बारे में, पूरा का पूरा मामला आप सभी को बता दिया गया है कि आप आवेदन करना चाहते हैं तो कंसर्न सब्जेक्ट के अंदर आप सभी का तीन ईयर के लिए जो होना है वो चाहिए, है ना। इसके अलावा यहाँ पे लिखा हुआ है कि आवेदन आप सभी को कैसे करने हैं और आप सभी का चयन कैसे किया जाएगा। तो मोड ऑफ सिलेक्शन के अंदर बताया जाता है कि candidate will be shortlist on basis of their performance in computer based. मतलब यह है कि आपका अच्छा परफॉर्मेंस होगा सीबीटी के अंदर तो आपका यहाँ से जो चयन है वो हो जाएगा। एंड आप सभी का जो इंटरव्यू है वो भी यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। फिर आप सभी को यहाँ से जो अपॉइंट है वो कर दिया जाएगा पोस्ट ऑफ NVS टीचर के लिए, ठीक है। कुछ और जानकारी अगर आप चाहें कि यहाँ पे कितनी कितनी वैकेंसी निकाली गई है एग्ज़ाम सेंटर के बारे में, तो वो भी यहाँ पे लिखे हुए हैं। जैसा कि आप यहाँ से देख सकते हैं कि सभी एग्ज़ाम सेंटर आप सभी को मिल जाएंगे। उत्तर प्रदेश के अंदर ही बहुत सारे यहाँ पे लिखे हैं। अगर मैं आपको यहाँ से क्लिक करके दिखाना चाहूँ तो ये आप सभी के सामने पूरा का पूरा उत्तर प्रदेश देखने के लिए मिल जाएगा। फिर उत्तराखंड भी आ जाएगा। तो ज़्यादातर आप सभी के जो एग्ज़ाम होंगे वो यहाँ पे उत्तर प्रदेश के अंदर ही होंगे। इसके अलावा यहाँ पे अगर बात की जाती है पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के बारे में, पीडब्ल्यूडी को लेकर, यहाँ पे आप सभी के जो परसेंटेज है वो बता दी जाती हैं, जिनको अगर आप चाहें तो ध्यान से पढ़ सकते हैं। अप्लाई कैसे करना, सबसे बड़ी बात यह कि आप सभी को ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। ऑफिशियल वेबसाइट का नाम क्या है, W W dot Navodaya dot G O V dot in पर। जैसे ही आप यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे आप सभी के सामने अगली विंडो ओपन हो जाएगी। उस विंडो के अंदर जाकर आप सभी को यहाँ से जो आवेदन है वो करने होंगे, ठीक है। इसके अलावा बात कर लीजिए आप सभी के आवेदन के बाद से कि कैसे कैसे आप सभी का जो स्कीम है वो देखने के लिए मिलेगी। तो यहाँ पे आप सभी के पोस्ट ऑफ प्रिंसिपल की बात की जाए तो यहाँ पे 10 नंबर की रीजनिंग आएगी, 20 नंबर की जनरल अवेयरनेस आएगी, 3 घंटे का आपका पेपर होगा। टोटल आप सभी का 150 क्वेश्चन होंगे, 150 नंबर देखने के लिए मिलेंगे। पीजीटी की जब बात आती है तो यहाँ पे भी आप सभी की जो कंपोनेंट सब्जेक्ट होगा वो आप सभी का पूछा जाएगा, ठीक है। जैसे कि अगर बात की रीजनिंग, इसके अलावा अगर बात की जाए नॉलेज ऑफ, अगर बात की जाती है ऊपर लिखा होगा, हाँ आईसीटी के बारे में, वहाँ से आपके 10 नंबर देखने के लिए मिलेंगे, 10 क्वेश्चन आप सभी के आएंगे, 3 घंटे का आपका यहाँ पर भी पेपर होगा। टोटल आप सभी का जो पार्ट 1 होगा वहाँ पे 130, 130 आपके जो क्वेश्चन है वो देखने के लिए मिलने वाले हैं, 130 ही नंबर होंगे। अब बात कर ली जाए TGT के बारे में तो TGT का सिलेबस आप सभी के सामने आ जाता है, जहाँ पर आपका पेपर 3 घंटे का होगा। आपकी अगर बात की जाए तो 120 क्वेश्चन आप सभी के देखने के लिए मिलेंगे और 30 नंबर का आप सभी का जो पार्ट 4 है वो भी आपको देखने के लिए मिलेगा। सभी के अंदर आप सभी के जो परसेंटेज है वो लिखी हुई है, 40% आप सभी का यहाँ से आना चाहिए दोनों के अंदर, ठीक है। तो ये सारी की सारी बातें क्लियर हो जाती हैं। आप पेपर चाहे हिंदी में दे लें चाहे अंग्रेजी में दे लें, यहाँ पे लिखा हुआ है। अगर आप पेपर देना चाहते हैं तो सभी अलग-अलग लैंग्वेज के अंदर आप सभी को जो पेपर है वो देखने के लिए मिल जाएंगे, नीचे लिखा हुआ है।
इसके अलावा अगर अभी भी आपके मन में कोई सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये पूरा का पूरा नोटिफिकेशन जारी किया गया नवोदय विद्यालय की तरफ से, जहां पर नई शिक्षक भर्ती को लेकर जो आवेदन है वो 2 जुलाई से शुरू कर दिए जाएंगे। एग्ज़ाम की बात की जाए तो इसका जो एग्ज़ाम होगा वो नवंबर के अंदर आयोजित करवाया जाएगा। ये हो जाती है पूरी डिटेल। अभी भी आपके मन में सवाल है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।